युनिवर्सल लिटिल ठेटर की अदबी दुनिया आपका इस्तखबाल करता है और सलाम पेश करता है किताब का नाम है जमील मंजर बहस्यस सहाफी पेशे खिद्मत है मंजर नामा शायर आसिम शैनावाज शिबली आसिम शैनावाज शिबली आसिम शैनावाज शिबली की आवाज से आप तमाम कारईन सामेईन अच्छी तरह से वाकिफ हैं ऐसी आवाज बड़ी ही मुश्किल से किसी के नसीब में आती है अब आज उनका लिखा रुबायात मंजर नामा पढ़ने की जसारत कर रहा हूँ और माफी चाहता हूँ आसिम शैनावाज शिबली साहब से के वो आवाज मैं कहां से लाओं लेकिन मजबूरी है मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बरदाश कर लेंगे मंजर नामा खमदर्द भी गमखार भी मंजर साहब खमदर्द भी गमखार भी मंजर साहब दिलबर भी हैं दिलदार भी मंजर साहब गुलपोश बी गुलबार भी मंजर साहब हैं यार तरहदार भी मंजर साहब हैं यार तरहदार भी मन्जर साहब एकान के होटों की महक है मन्जर एकान के होटों की महक है मन्जर अध्राग की आँखों की चमक है मन्जर हैं तिशन लबों के लिए मन्जर साघर है तिशना लबों के लिए मनजर साघर एसास के फूलों की लहक है मनजर एसास के फूलों की लहक है मनजर इसार औ शराफत के है पैकर मनजर मिल्लत की हमायत के है पैकर मनजर मन्जिल हो नहां वक्त के पर्दों में जब एक हुसन बशारत के है पैकर मन्जर इस रुबायात के मसन्निफ शायर मुतरम जनाब डक्टर आसिम शैनवाश शिबली साहब है जिनकी आवाज के जादू सर चर कर बोलता है लोग उनको सुनने के लिए बेचैंद रहते हैं लेकिन आज इस नाचीज ने एक उनकी बात आप तक पहुँचाने की कोशिश की है मैं उमीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगा अगर पसंद आएगा तो आप अपनी राय जरूर जरूर रवाना करेंगे एक उन्वान है जिसके मसन्निफ हैं डाक्टर आसिम शैनवास शिब्दी दुनिया में बाद चक्षियतें ऐसी होती हैं जिनका इच्तराम किया जाता है बाद ऐसी होती है जिन से प्यार किया जाता है और बाद ऐसी जिन पर जान निचावर करने की खाहिश होती है जनाब जमील मन्जर की शक्षियत कुछ ऐसी है कि उनके लिए तीनों जजबात एक साथ दिलों में मौजज़न होते हैं हकीकत तो ये है कि उनसे मिलने के बाद हकीकत तो ये है कि उनसे मिलने के बाद जिन्दगी से इश्क हो जाता है शराफत नजाबत मतानत और सिखावत से उन्हें विरासत में मिली है शराफत नजाबत मतानत और सिखावत उन्हें विरासत में मिली है जमील मनजर अपनी जात में खुद एक अंचुमन है कलकते की इल्मी औ अदबी तहजीबी सकाफती मिली मजभी औ सियासी औ समाजी मजलिसों की जान समझे जाते हैं अपनी भारी भरकम शक्षियत अदब शनासी तहजीबी तंकनत गेर मामूली इल्मियत मुखयर मजाजी और लजाहत औ शराफत की वज़ा से महवरे कल्ब औ नजर रहते हैं महवरे कल्ब औ नजर रहते हैं रिसाला सुहेल ने उनकी मकबूलियत औ इतराव में मजीद इजाफा कर दिया अजीजी डॉक्टर शाहिस साज ने इसी बाग औ बहार शक्षियत के हवाले से जमील मनजर वहैसियत सहाफी जैसी गिराकत और एहम तस्नीप पेश की है डॉक्टर शाहिस साज ने इनसर के समरदार और तकलीकी महक्क औ नाकिद है उसी तोर पे तहकीक के हवाले से उनकी तोसीफ औ तहसीन और इतराव और इतराव नकरना उनके साथ नाइंसाफी होगी इस जमन उनकी केई किताबे देखी जा सकती हैं ये किताब भी डॉक्टर शाहिस साथ की तहकीकी और तनकीदी सफर की एक मजबूत कड़ी है खुसीजी तोर पर जुजियात पर उनकी गहरी निगाह रही है उनके कलम की ताजगी और हिरारत ने किताब को काबल मुतायला बना दिया है ये किताब जमील मंजर की शक्षी और अदबी जहाद तो अब आद को समझने की काबल कद्र कोशिश है अब आद को समझने की काबल कद्र कोशिश है इस हुम्दा और खुसुरत तस्रीफ के लिए मैं डाक्टर शाहिस साथ को दिली मुबारक बात पेश करता हूँ और ये उमीद भी करता हूँ कि उनका कलम नित नए मौजवात को समेटने का और शेर अदब के मखवी और मस्तूर गोशों को भी वाख करेगा डाक्टर आसिम शाहिनवाज शिबली पीजी शोबय उतू मौलाना आजाद कालिच इस बात और नफी पॉब्लिकेशन 89 बाई 5 रिपन स्टीट शिबली होस कोलकता 7,16 लाक शिश्टीग आपको ये बात कैसी लगी ये मजबून कैसा लगा इस किताब को पढ़ने के लिए आपके अंदर खाहिश जागनी चाहिए मैं उमीद करता हूँ कि आप सब इस किताबों को जरूर खरी देंगे जमीर मंजर बहस्यत सहाफी जिसके मसन्निफ हैं डक्टर शाहिद साज और इसकी कीमत है सिर्फ और सिर्फ तीन सो रुपए सिर्फ और सिर्फ तीन सो रुपए और आपको ये किताब दस्तियाब है उस्मानिया बुग डिपू लोवर चीदपूर रोड कलकता सेवन लाग सेवन्टी थरी लेकिन आज कल उस्मानिया बुग डिपू आपको कोलु टोला में सिफ्ट हो चुका है आप यहां भी तश्रीफ ला सकते हैं उस्मानिया बुग डिपू कोलु टोला कलकता सेवन्टी थरी इस बात तो नफी पॉब्लिकेशन 89 बाई 5 रिपन स्टीट कलकता सेवन लाग सेश्तिन और बुग इंपोरियम सबजी बाग कुर्दू बाजार पटना आठ लाग चार यहां से आप ये किताबे खरीच सकते हैं और अपनी राए भेश सकते हैं मुबाइल नमबर 9831365009 पर और आप अपनी राए भेश सकते हैं डॉक्टर आसिम शेहनवास सिब्ली को आपको मेरा ये मजमून पढ़ना कैसा लगा आप इतनी राए का इजाद जरूर करें मैं इसे इसलिए पढ़ता हूँ क्योंकि आजकल बहुत सारे लोग उर्दू तो जानते हैं समझते हैं उनको दिलो दिमाग में उर्दू हर वक्ट छाई रहती है लेकिन उर्दू के किताब को वो पढ़ नहीं सकते हैं मस्त तो सकते हैं उन्हें अच्छा भी लगता है सुनना भी चाहते हैं लेकिन पढ़ नहीं सकते इसलिए उन लोगों के लिए मैं पढ़ता हूँ और उन तक ये बात पहुचाने की कोशिश करता हूँ कि अर्दू में कैसे कैसे मुसन्निफ है कैसी कैसी चीज़े लिखी जा रही है ताकि उन तक वो बाते पहुच सके शुक्रिया उन्वसर लेटिल ठेटर की अदबी दुनिया आपका बहुत बहुत शुक्रिया रखती है स्रामारे